इजराइल फिलिस्तीन के यूद में नया मोर आ गया है सोचिए यमन का जो लडाका है हूती जिसको भारत की मनुवादी मीडिया पता है क्या लिखती है यह लिखती है इनको आतंकी जबकि सचाई है कि वो लडाके हैं और उन्होंने धजियां उरा रखी है हूती लडाकों ने 200 इजरालियों को बंधक बना लिया है यह दो बड़ी खबर है इस समय जो सोचल मीडिया पर मैं आपको शेयर कर रहा हूँ सोचिए भुमद सागर और लाल सागर जो यमन का इलाका है इरोप से जितने जहाज अमरीका इरोप से जितने जहाज इसिया में आएंगे इजराइल में हूती के लड़ाके उन पर सीधे सीधे रॉकेट दांगते हैं और उनको निस्त नाबूत कर रहे हैं नमस्कार मैं शंभुक उमार सिंग और आप देख रहे हैं निस्नल दस तक इसराइल एक कोस्टल देश है समुंदरी से घिरा हुआ देश है और उसका मुख कारोबार है तेल का और सारे एक्सपोर्ट इंपोर्ट जो उसके होते हैं वो समुंदर के रास्ते से होते हैं उसे पता ही नहीं था कि इसराइल और फिलिस्तीन युद का साइड इफेक्ट क् इसराइल को अब तक लगता था कि 75 साल से जिस तरह से वो जब चाहे इसराइल पर बंबारी करता था और कोई कुछ नहीं बोलता था दरसल फिलिस्तीन के पास अपनी सेना नहीं है फिलिस्तीन के पास अब कोई एरपोर्ट भी नहीं रहा राफा में एक एरपोर्ट था जिसको इसने बंबारी में बरबाद कर दिया निलसन मंडेला तब फिलिस्तीन के राश्पती उस समय के राश्पती यह सारा रफास से मिले थे तो सोचिए पूरी दुनिया में मनुवादी मीडिया जैसे भारत में काम करता है वहां के यहुदी मीडिया ने गोरो की मीडिया ने फिलिस्तीन को बदनाम कर रखा था और पूरी दुनिया फिलिस्तीन के वह आतंकवादी समझता था हमास को आतंकी समझता था और कोई मदद नहीं करता था लेकिन सोचल मीडिया ने पूरा खेल पलर दिया इस बार इजराइल को लगता था कि वही फिलिस्तीन है वही हमास है इस बार हमास ने तयारी कर रखिया लगभग सुचिए लगभग सास से आठ हजार सुरंग सिर्फ गजापटी में है इतने ही सुरंग बेस्ट बैंक में है हमास को पता था कि वो जो करने जा रहा है उसके बाद इजराइल बंबारी करेगा इजराइल ने वही किया निर्दोस 25 सजार फिलिस्तिनियों को मौत के घाट उतार दिया और गजापटी को पूरी तरह से मलबे में तबदिल कर दिया लेकिन इसको नहीं पता था कि इस दोरान हवाई हमले में एक भी हमास का आदमी नहीं मारा गया नो उसका एक बाल ते रहा हुआ सोचिए साथ अक्टूबर को रॉकेट हमले में हमास ने और फिलिस्तिनियों ने हजारो इजराइलियों को बंधक बना लिया उसके बाद इजराइल ने हमला किया उस हमले में अब तक एक भी फिलिस्तीनी हमास से या फिलिस्तीन में जो फसे हुए इजराइल उसको नहीं छुरा पाया ये है इजराइल की ताकत का अंदाजा इजराइल जो अपने आपको सोकल्ड सुपर पावर कहता था उसकी हैसियत यह है कि एक भी अपना बंधक वो हमास से नहीं चुरा पाया उसने भले 25 जा निर्दोस फिलिस्तिनियों को मारा उसने भले उहां मलवे में तबदिल कर दिया लेकिन एक बंधक नहीं चुरा पाया दरसल आपको आप कहेंगे कि जब हमास ने भी बंधक बनाया आम इजराइलियों को तो कौन सी बहादुरी है ये उसको सबक सिखाना था कि निर्दोस की जीवन की क्या कीमत होती है दरसल इजराइल हर साल लगबग सैक्रो फिलिस्तिनियों को बंधक बना लेता था उनको जेल में डाल देता था या तनाय देता था और कबजा करता जा रहा था यही सबक सिखाने के लिए फिलिस्तिन और हमास ने कारवाई की और उसके बाद जैसे इजराइल ने हमला किया उसकी कारस्तानी दुनिया को पता चले लगी पता चला कि वो हमास से तो लड़ी नहीं रहा है वो तो आम फलिस्तिनियों को मार रहा है स्कूल उड़ा रहा है, अस्पताल उड़ा रहा है बच्चों को मार रहा है, महिलाओं को मार रहा है बुजर्गों को मार रहा है और यह सब कुछ दुनिया को पता चला अलजजीरा की वज़ा से और सोचल मीडिया की वज़ा से X की वज़ा से, Facebook की वज़ा से और YouTube की वज़ा से बाद में X को कंट्रोल किया जाने लगा क्योंकि खुद जो ये X का जो अब नया मालिक है वो खुद एहुदी है लेकिन आप कब तक रोकेंगे दुनिया भर में तमाम तरह के सोशल मीडिया प्लेश फॉर्म्स हैं और उस पर दुनिया को पता चल गया और इसी का नतिजा कि पहले 122 देशों ने 142 देशों ने फिर 153 देशों ने इजराइल के खिलाब बोटिंग की उनाइटेर नेशन में और सबसे बड़ी ब परसिंट कारोबार जो हैं वो समुंदर के रास्ते था और वही पर फिलिस्तीनी के पक्ष में हमास के पक्ष में हुती के लराक हुती ने यमन के लराकों ने उसकी नबज जवादी नस दवादी और अभी जराइल तरही तरही कर रहा है बरबाद हो रहा है इतना ही नहीं इ अमले के लिए तयार रहो अमरीका ने भी उस तरह से मदद करना बंद कर दिया जिस तरह से उसको मदद के उमीद थी इसराइल को वहीं जिस तरह से चीन और रूस ने हथियारों की सप्लाइब शुरू कर दिया नॉर्थ कोरिया ने अब हिजबुल्ला जो लिवनान का लडाका है वो सीधे घूस कर इसराइल पर बंबारी कर रहा है हमास के पास अब इतने हथियार और रॉकेट लॉंचर है कि वो कंदे पर रॉकेट लॉंचर रखके इसराइल के हिलिकॉप्टर को मार गिरा रहा है ड्रोन को मार गिरा रहा है और सारा का सारा आईरन डोमराडार धरा क का धरारा गया ताजा अपडेट ये है कि अब इजराइली सैनी गजा पट्टी और वेस्ट बैंक से वाफसी कर रहा है अभी भी इजराइल हारी बिल्ली खंभानों चे एक ही काम कर रहा है वो सिर्फ निर्दोस फिलिस्तिनियों को मार रहा है लेकिन सोचिए हमास हुथी और ह सैनी को हमास ने मारा है घात लगा कर मलवे वही मलवा जो है वो उसके लिए बहुत बड़ा कवरगाह बनता जा रहा है इजराइली सैनी को वापस अपने बैरक में लोटे लेकिन वहां भी खैर नहीं है लिबनान हूती और हमास के जो लडाके हैं वो सीधे सीधे मिसाइल द पता रही है कि अब वो इस युद में गुरिला युद में टिक नहीं सकता है तो सोचिए 75 सालों से जो गोरी मीडिया है जो युदी मीडिया उसके दम पर एक निर्दोस देश को आतंकी घोसित कर रखा था इजराइल ने और वो बेनकाब हो चुका है और भारस सरकार पूर की मजबूरी देखिए अभी भारत में वैकेंसी निकलिया ये एक लाख लोग इजराइल मांग रहा है कि हमें भारत के एक लाग इजराइली चाहिए और यहां की युबा कह रहे हैं कि हम यहां भूखे मर रहे हैं बिरुद्गार हैं तो इससे अच्छा है कि हम इजराइल म जाना चाहते हैं जहां बंबारी हो रही है जहां युद्ध है क्योंकि वो यहां दुरुजगार हैं यह मैं नहीं कह रहा हूं यह खबार की रिपोर्ट है तो मुझे तो इस्पेशल गुजारी से भक्तों से कि वो जाएं इसराइल और इसराइल को बचाएं वहीं दच्छिन मैं फिर बार बार आपको कोट कर रहा हूं एक बार निलसन मंडेला और यसार अराफात एक साथ बैठे थे भारत के जो मनुबादी मीडिया है जातिवादी मीडिया उसी तरह के उस समय के गोड़े मीडिया ने कहा था कि आप निलसन मंडेला हैं आप यसार अराफात के साथ बैठी में तो आतंकी देश के सरगणा है। तब मंदेला ने का था कि तुम्हारे सर्टिफिकेट देने से कोई आतंकी नहीं हो जाता है। हमारा दर्द का रिस्ता है हमारे साथ नसल के नाम पर सोशन हुआ रंग के आधार पर सोशन हुआ इनके साथ धर्म की वज़े से सोशन हो रहा है भारत की जो जातिवादी और मनुवादी मीडिया है वो भारत के 95% लोगों के साथ जाती के आधार पे सोशन करता और उनके खिल तरह से CNN, BBC ये तमाम रंगवेदी मीडिया है उसी नसलवादी मीडिया है उसी तरह से भारत की मीडिया जातिबादी मीडिया है और जिस तरह से पिछले 75 सालों से नसलवादी मीडिया ने फिलिस्तीन को बदनाम किया उसी तरह से भारत की जातिबादी मीडिया यहां के 95% दलि मीडिया चैनल नहीं खोलेंगे और सबसे ज़्यादा इनको ब्लॉक नहीं करेंगे तब तक आपको अपना समयधानी का अधिकार नहीं मिलेगा और आपके निताओं को इसी तरह से बदनाम किया जाता रहेगा तो ये बड़ा अपडेट है अजराइल और फिलस्तिनी उढुत में कि एजराइल पूरी तरह से दुनिया के सामने बेनकाब हो चुका है और फिलस्तीन अपनी आज़ादी के लिए करो या मरो की निती पर काम कर रहा है और पहली बार दुनिया के लगवर 153 देश फिलिस्तीन के साथ खरे हैं और वो सारे देश मुस्लिम देश नहीं है शुक्रिया